संपर्क भाषा क्या है? क्या हिंदी संपर्क भाषा के रूप में स्वीकार करने योग्य है? तर्कपूर्वक उत्तर दे। रांची यूनिवर्सिटी 2008 में पूछा गया सवाल है। या संपर्क भाषा के रूप में हिंदी का भूमिका पर प्रकाश डालें। उत्तर, संपर्क शब्द अंग्रेजी के लिंक शब्द का पर्याय के रूप में प्रयुक्त होता है। संपर्क का अर्थ होता है जोड़ने वाला भाषा। एक ऐसा भाषा जो अलग अलग भाषाओं को बोलने वाले लोगों को जोड़ता है, उसके बीच संपर्क स्थापित करने के माध्यम बनाता है। जब दो अलग अलग भाषाएँ बोलने वाला व्यक्ति आपस में बातचीत करने चाहता है तो उन्हें किसी ऐसी भाषा की ज़रूरत होती है जिसे वह दोनों समझ सके। ऐसी भाषा उन दोनों में से किसी एक की भाषा हो सकती है अथवा कोई तीसरा भाषा भी हो सकता है। यह संपर्क केवल बातचीत के स्तर तक ही सीमित न होकर व्यवहार के सभी क्षेत्र तक वितरित होता है, जैसा शिक्षा का क्षेत्र, व्यापार का क्षेत्र आदि। संपर्क भाषा का अत्यंत महत्व होता है। राष्ट्रीय भाषा पर विभिन्न भाषाओं को बोलने वाले लोग के बीच संपर्क के लिए एक भाषा का होना आवश्यक है। भारत में अनेक भाषाएँ प्रयोग में लाई जाती है। कश्मीर से कन्याकुमारी तक, गुजरात से उत्तर पूर्व तक अनेक भाषाओं और बोलियाँ बोलने वाले लोग रहते हैं। यह लोग देश के एक भाग से दूसरे भाग की यात्रा शौक के लिए नहीं बल्कि व्यापार, शिक्षा, सामाजिक, संस्कृति, राजनीतिक कार्य के लिए करते हैं। अतः एक ऐसी भाषा की ज़रूरत स्वाभाविक है जिसमें बंगला बोलने वाला, पंजाबी बोलने वाला, गुजराती बोलने वाला, असमिया बोलने वालों से विचारों का आदान प्रदान कर सके। इस प्रयोजन को सिद्ध करने वाला भाषा ही संपर्क भाषा कहलाती है। भारत जैसे देश जिसमें अनेक भाषाएँ भाषी लोग रहते हैं, संपर्क के लिए एक भाषा का इस्तेमाल करते हैं। प्राचीन युग में इस देश को सांस्कृतिक और भाषिक स्तर पर जोड़ने का महत्व दायित्व संस्कृत भाषा पर था, जिसे उसमें लगभग तीन हज़ार वर्षों तक निभाया। संस्कृत भाषा वास्तव में इस पूरे उपमहाद्वीप को जोड़ने वाला भाषा थी। भले ही उस समय आधुनिक सभ्य में राष्ट्र की कल्पना नहीं थी और देश के अलग अलग राज्य में बांटा हुआ था, फिर भी समस्त।
देश में एक संस्कृति अंतर्धारा बन रही थी, जिसके माध्यम संस्कृति भाषा के ही थे। मध्यकालीन भारत में संस्कृति की पुत्री कही जाने वाली मध्य देश की भाषा हिंदी इस अविच्छिन्न धारा को अपने को समाहित किया है। मध्यकालीन भारत में भक्ति आंदोलन का धारा ने देश के समस्त प्रांतों में व्यापार स्तर पर विचार किया है। इस संस्कृति विचार में हिंदी भाषा का महत्व भूमिका रही थी। फकीर, संता, दरवेश आदि के माध्यम से उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम भारत के हिंदी भाषा संपर्क का माध्यम बना। गोरखनाथ आदि कवियों ने अपना वाणी हिंदी में लिखी। मराठी के कवि भक्त नामदेव, रामदास, एकनाथ आदि ने हिंदी में कविता लिखी एवं भक्ति का प्रचार प्रसार देश के विभिन्न हिस्सों में हिंदी भाषा के माध्यम से किया। तात्पर्य यह है कि मध्यकाल से ही हिंदी भाषा भारत देश के संपर्क भाषा के रूप में प्रतिष्ठित हो रही थी। आधुनिक काल में जब हमारा देश अंग्रेज़ों के अधीन था, तब राष्ट्रीय एकता को मज़बूत बनाने में एक देसी भाषा की आवश्यकता थी। इस दायित्व को हिंदी भाषा ने ग्रहण किया। ऐसे इसीलिए किया कि हिंदी ही एकमात्र ऐसी भाषा थी जो देश के विभिन्न प्रांतों में रहने वाले अनेक भाषा भाषी को एक संपर्क सूत्र में जोड़ने का कार्य करता है। संपर्क भाषा के रूप में हिंदी भाषा की भूमिका को इस समय अनेक समाज सुधारक एवं नेताओं ने समझा और इसके प्रयोग के लिए प्रेरित किया। आज से लगभग 200 वर्ष पहले राजा राम मोहन राय ने बंगाल में यह घोषणा की कि हिंदी में लिखित आखिर भारतीय भाषा की क्षमता है। राजा राम मोहन राय ने ऐसा इसीलिए महसूस किया कि संपर्क भाषा के हिंदी में हिंदी उस समय महत्वपूर्ण भूमिका की निर्वाह कर रहा था। स्वतंत्रता प्राप्त के बाद भी हिंदी ही संपर्क भाषा के रूप में प्रतिष्ठित हुआ। वास्तव में संपर्क भाषा हिंदी शब्द का तात्पर्य राष्ट्रभाषा हिंदी के सांस्कृतिक साहित्य धरातल पर एकता स्थापित करने की प्रक्रिया से है। इस बात को तमिलनाडु के प्रसिद्ध कवि सुब्रमण्यम भारतीयों व्यक्त करते हैं। राष्ट्र की एकता को यदि बनाए रखा जा सकता है तो उसकी माध्यम हिंदी ही हो सकती है। इसीलिए संपर्क भाषा हिंदी की राष्ट्रीय भाषा हिंदी दो भिन्न संकल्पनाएँ नहीं है, बल्कि एक ही सिक्के के दो पहलू है। एक की बात को स्पष्ट करने की दो पर्याय है। संपर्क भाषा का एक दूसरा रूप भी है, जिसे हम राजभाषा के संपर्क में व्यक्तित्व कर सकते हैं। जब हम देश के शासन के स्तर में प्रदेशों को एक दूसरे से जोड़ने की कोशिश करते हैं, तब एक संपर्क भाषा की आवश्यकता होती है। उदाहरण के तौर पर तमिलनाडु या पश्चिम बंगाल की छोटी अदालत में हुई कार्रवाई के स्तंभ में अपील और उच्चतम न्यायालय की जाए यह कार्रवाई हिंदी भाषा के माध्यम से होगी। ऐसा इसीलिए है कि राजभाषा के रूप में हिंदी की महत्वपूर्ण भूमिका है। संपर्क की आवश्यकता यह है संघ शासन के तीन अंकों पर लागू होता है और इसीलिए हिंदी भाषा का प्रयोग की महत्वपूर्ण स्थान है। आज भी देश के किसी एक कोने से दूसरे से जाने वाले व्यक्ति स्वाभाविकता हिंदी भाषा का प्रयोग करने लगते हैं। हिंदी ने भी हिंदी भाषा के माध्यम से आखिर भारतीयता का दर्जा प्राप्त किया है। जो भी राजनेता देश की समस्त जनता को संबोधित करना चाहता है, वो हिंदी की भाषा का प्रयोग करता है, क्योंकि यह सर्वसाधारण की आम भाषा है, जिसमें लोग ने संपर्क भाषा के रूप में स्वीकार किया है। हिंदी भाषा मात्र भारत देश के विभिन्न भाषा भाषी लोगों के बीच का संपर्क भाषा नहीं है, बल्कि भारत से बाहर दस देशों से यह संपर्क भाषा के रूप में प्रतिष्ठित है। ये देश है Mauritius, Fiji, Suriname, Guyana, Trinidad, Nepal, Pakistan, Holland, दक्षिण अफ्रीका और सिंगापुर। इसके अलावा विश्व के तीन प्रमुख देश इंग्लैंड, अमेरिका और कनाडा भी काफ़ी संख्या में भारतीय मूल के निवासी बसते हैं। इन देशों में भारतीय निवासी आपस में मिलते हैं तो बहुसुधा संस्कृति स्तर पर बातचीत के लिए हिंदी को ही माध्यम के रूप में अपनाते हैं। तात्पर्य है कि इन देशों में भारतीय लोग को संपर्क भाषा हिंदी ही है। संपर्क भाषा की भूमिका में को कोई लोग बड़े सीमित अर्थ में प्रयोग करने का प्रयत्न किया है। यह मानते हैं कि इसका स्वरूप विभिन्न प्रांतों के बाजारों और रेलगाड़ियों में परस्पर संपर्क की खिचड़ी भाषा है। संपर्क भाषा की इतना सीमित अर्थ नहीं किया जा सकता है, क्योंकि संपर्क भाषा मात्र आवश्यकता की पूर्ति के लिए बाजारों और यातायात के साधनों तक सीमित नहीं है। संस्कृति के साहित्य स्तर पर भी देश की जनता ने एक मंच पर लाने की आवश्यकता होती है। यह भाषी संपर्क की उच्चतम स्थिति है। हिंदी में उपयुक्त गुण मौजूद, इसीलिए वह देश की संपर्क भाषा के रूप में प्रतिष्ठित हो है। ये थे संपर्क भाषा के रूप में हिंदी का भूमिका का प्रकाश। ये रांची यूनिवर्सिटी 2008 में पूछा गया सवाल था।